Hello everyone, you are watching serial Siyapaa, जहां पे मिलती है आपको आप ही के फेवरेट शो से जुड़ी जानकारी। बात करते हैं टीवी serial ye hai chahatein के आने वाले episode की। तो शो की शुरुआत में क्या कुछ खास दिखाया जाएगा उसे जानने से पहले मेक श्योर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया हो। शो में दिखाया जाएगा कि Arjun पहुंचता है ट्रेनिंग सेंटर। Kashvi उससे कहती है कि तुम ट्रेनिंग के लिए लेट हो। वो कहता है कि मुझे तुमसे बात करनी है। Kashvi कहती है मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी, और वो यहाँ पर Kashvi को ज़बरदस्ती साइड में ले जाता है। दूसरी तरफ Jagdeesh Shanti से कहता है कि आखिर तुमने ऑयल क्यों गिराया। तभी वो कहता है कि अगर कारून गिर जाता रोमिला की जगह और अगर मैं यहाँ टाइम पर नहीं आता तो तुम्हें अंदाज़ा है कारून को कितनी चोट लगती, आखिर तुम कारून को नुकसान क्यों पहुँचाना चाहती हो। Shanti कहती है कि आखिर मैं ऐसा क्यों करूँगी, आप मुझ पर ब्लेम क्यों कर रहे हैं। वो कहेगी कि मैंने तो कारून को बचाया है, अगर मुझे हार्म करना होता तो उस दिन एक्सीडेंट से मैं नहीं बचाती। वो उससे कहती है कि आप मेरा भरोसा कीजिए प्लीज़। यहाँ पर Jagdeesh कहता है कि अच्छा ठीक है, लेकिन वो उसे वार्न करता है और कहता है कि अगली बार से तुम केयरफुल रहना। वो डिसाइड करता है कि वो सोप की बॉटल देगा लैब में और वो टेस्ट करवाएगा कि आखिर इसमें मिलाया क्या था। वो सोचता है कि उससे Shanti पर नज़र रखनी चाहिए। वो सोचती है यहाँ पर Shanti कि Jagdeesh बहुत ज़्यादा स्मार्ट है Kashvi और Arjun से। Kashvi यहाँ पर Arjun से कहती है कि मैं तुम्हें सस्पेंड कर सकती हूँ इस बिहेवियर के लिए। Arjun कहता है कि तुम चाहो तो ट्रेनिंग सेंटर से मुझे बाहर भी फेंक सकती हो, लेकिन जैसे तुमने सात साल पहले मुझे अपनी ज़िंदगी से वापस फेंक दिया था। तभी वो रिमाइंड कराती है कि उसने नहीं बल्कि Arjun ने महिमा के साथ मिलकर उसे धोखा दिया था। Arjun एक्सेप्ट करता है कि जो किया वो गलत किया, लेकिन वो कहता है कि मैंने तुम्हें धोखा नहीं दिया, जो भी कुछ हुआ वो इसलिए हुआ क्योंकि मैंने शराब पी थी। वो कहता है कि मैंने कभी भी नहीं चाहा था कि हमारे बीच कुछ ऐसा हो, लेकिन मुझे नहीं पता था कि तुम मुझसे बचपन से प्यार करती हो। ये सुनकर के Kashvi शॉक हो जाती है। यहाँ पर Arjun कहता है कि मैं जानता हूँ कि मैं तुम्हारा पहला प्यार था और तुम मुझसे बचपन से प्यार करती हो। Kashvi कहती है ऐसा कुछ नहीं है। वो कहती है कि आखिर तुम्हें ये सब बकवास किसने कहा। तभी वो कहता है कि एक्सेप्ट कर लो कि तुम मुझसे प्यार करती हो, और Kashvi रोने लगती है। वो कहता है कि तुम्हारी चुप्पी ही तुम्हारा जवाब है, और वो उसे हक करता है। लेकिन Kashvi उसे धक्का देती है और वो कहती है कि मैंने तुम्हें बहुत प्यार किया था लेकिन पास्ट में, लेकिन वो अब मायने नहीं रखता। वो कहती है कि अब तुम मैरिड हो और मैं भी किसी और से मैरिड हूँ। तभी वो रिवील करता है कि कैसे उसने भी उसे पास में प्यार किया था लेकिन कन्फेस नहीं किया क्योंकि मुझे लगता था कि तुम मुझसे प्यार नहीं करती। Arjun कहता है कि तुमने मुझसे आज तक अपनी फीलिंग कन्फेस क्यों नहीं करी, आखिर तुमने पूरी लाइफ अपना डिफरेंट बिहेवियर क्यों रखा, तुमने मुझसे प्यार का इजहार क्यों नहीं किया। Kashvi कहती है क्योंकि तुम शुरू से महिमा से प्यार करते थे और हमारी शादी सिर्फ एक कॉम्प्रोमाइज़ थी। वो कहती है कि Arjun तुम तो मेरी शक्ल तक देखना नहीं चाहते थे। Arjun कहता है कि लेकिन मैं शादी के बाद तुम्हारे प्यार में पड़ गया था और तुमसे प्यार करने लगा था। वो कहता है कि मैं सिर्फ पूरी ज़िंदगी तुम्ही से प्यार करूँगा। तभी वो उसके माथे पर किस करता है, उसे हक करता है। लेकिन Kashvi इस बार भी उसे धक्का देती है और कहती है कि ये सब फालतू बातों का कोई मतलब नहीं है। वो कहती है कि सब कुछ चेंज हो चुका है और इसीलिए अब तुम यहाँ पर चले जाओ। लेकिन Arjun कहता है कि लेकिन तुम मुझे एक्सेप्ट कर लो, मैं अभी भी तुम्हारा ही हूँ। आदित्य वहाँ आता है, इन दोनों को गले लगते देखकर बहुत ज़्यादा चिल्लाता है। Arjun आदित्य को वार्न करता है कि तुम अब मेरे और Kashvi के बीच में नहीं आओगे। आदित्य रिमाइंड कराता है कि Kashvi का पति हूँ मैं। Arjun कहता है कि तुम Kashvi से दूर रहो। तभी वो कहता है कि Kashvi चलो मेरे साथ, और आदित्य ज़बरदस्ती Kashvi का हाथ पकड़ कर ले जाता है और Arjun अपने आप से कहता है कि अगर Kashvi ने मुझे पलट के देखा तो इसका मतलब Kashvi मुझसे प्यार करती है। और होता भी ऐसा ही है, हमेशा की तरह Kashvi जाने से पहले Arjun को पलट कर देखती है और Arjun को यहाँ पर पॉजिटिव सिग्नल मिलता है। देखना होगा काफ़ी इंटरेस्टिंग कि क्या अब आदित्य से हटकर के Kashvi Arjun की ज़िंदगी में एक बार फिर से एंट्री मारेगी। क्या लगता है कमेंट कीजिए, साथ ही वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।